एडिशनल डीसीपी साउथ जोन और हम लोग सब मिल करें एक मीटिंग किये जिसमें हम लोगों ने हमारे कॉर्पोरेटर्स जो हैं साउथ जोन के उनके साथ गुफ्तगू की इस गुफ्तगू में जिन सब्जेक्स पर डिस्कशन हुआ उसमें एक दो चीज मैं आपसे बताना चाहूंगा सबसे पहली बात तो ये केवल पुराने शहर की बात नहीं है पूरे हैदराबाद में और शायद सभी बड़े शहरों में हिंदुस्तान के हुआ है कि कुछ लोग वाइटनर के एडिक्ट हो रहे हैं और ये एक ऐसा मसला है जिसपर की मैं हर परिवार वालों से अपील करता हूँ कि आप अपने बच्चों के उपर निगाह रखें कि वो कहां जा रहे हैं और क्या वो इस एडिक्शन का शिकार हो रहे हैं क्या वाइटनर काली में अगर कोई एडिक्ट वाइटनर खरीद रहा है तो उनके खिलाफ भी कारवाई होगी और वो भी जेल जाएंगे एक नए जेनरेशन को जो आगे अपनी पढ़ाई कर रहा है जिसे आगे रोजगार की जरूरत है उसको अगर आप वाइटनर देकर उसको गलत रास्ते पर ले जाएंगे तो ये हम हैदराबाद सिटी पुलीस के तरफ से बरदाश्ट नहीं करेंगे और सभी दुकान वाले को मैं वार्निंग देता हूँ कि अगर ऐसा ख़वर मुझे मिला तो आपके खिलाफ केस रेजिस्टर होगा और आप गिरफतार होंगे दूसरी बात जो रात तक बैठते हैं और उसमें से कुछ लोग गलत काम भी करते हैं तो ये ख़वर मुझे मिली थी और आज उस खवर को हमारे कॉर्पोरेटर भाई लोगों ने और पुक्ता किया और हमारे सभी स्टेशन हाउस आफिसर जो पुराने शहर के यहां मौजूद थे सभी लोग ग्राउंड में बिना किसी वजह के बैठते हैं उसमें कुछ लोग जुआ खेलते हैं कुछ लोग शराब पीते हैं उनके खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी मैं नहीं चाहता हूं कि इस तरह के यूद का कैरियर खराब हो और उनके खिलाफ केस्बुक किया जाए इसलिए आ हमारे कॉर्पोरेटर के तरफ से जो रिक्वेस्ट आई कि हमारे कुछ एरिया में जो जहां सडकें थोड़ी पतली हैं जहां बड़ी गारियां नहीं जा सकती हैं वहां ब्लू कोल्ट मोटर साइकल का पेट्रोलिंग थोड़ा और अच्छा हो तो ये भी हमारे पूरे में बारी है कि ऐसा कोई भी गली नहीं रहे जहां उनकी मोटर साइकल नहीं जाए दिन में एक ही बार जाएं लेकिन जरूर कभर करें और एडिशनल डीसीपी रफिक साहब ने पिछले करीब 10 दिनों में एक बहुत अच्छा एक्सेसाइस किया है आप लोग को मालुम होगा कि हमारे यहां जो पेट्रोलिंग सिस्टम है जो शहर में जो 122 पेट्रोलिंग कार्ज हैं इनोवा ये एक रूट के तहर चलती हैं तो वो रूट को पिछले 6 महिने 8 महिने में जो क्राइम हुआ है उस क्राइम को एक मैप पर प्लॉट करने के बाद एक नया जो पिक्चर इ हमारी टेकनिकल टीम, सिटी क्राइम रेकॉर्ड ब्यूरो की टीम, आईटी सेल की टीम, उसको एनालिसिस करके उसको हम लोग फाइन ट्यून बनाएंगे और बहतर बनाएंगे, जिसमें कि जिस जिस जगह पे छोटी बड़ी वारदात हो रही है, उनकी निगरानी, उनका जहन में सबसे बड़ी चीज है कि नए बच्चों को अच्छी तालीम मिले, बड़े होने पर उनको अच्छा रोजगार मिले, उनकी अच्छी तंखवा हो, जिसे कि वो खुशी से रहे, ऐसे मौके पे 99.9% लोग यही चाहते हैं, लेकिन जो 0.1%, 10-5% लोग हैं, जो कभी सो मस्जित का इशू बनाना, मैं उनको वर्निंग भी देता हूँ और उनको गुजारिश भी करता हूँ उनसे, कि वो ऐसी चीजों में नहीं आएं, हैदराबाद आज की तारीख में केवल एक चीज जानता है, कि हमें economic development चाहिए, हमारे बच्चों को रोजगार चाहिए, उनक और हम मिलकर एक साथ काम करेंगे, यही हमारा determination है, यही हमारा इरादा है, thank you.